22 जनवरी को आप सभी दीपावली अवश्य मनाएं। अच्छा, ये ayodhya से आया है और ये लोगों के घर तक जाएगा।
तो मैं सभी भारतवासियों से ये निवेदन करता हूँ कि इस दिन को ऐसा यादगार बनाएं।
झोले में क्या कुछ है वो थोड़ा उस पर अपन देखते हैं।
कि 22 जनवरी को हर हिंदू, हर सनातनी ने अपने घर में दीपावली मनाई है और ये दिन हम सबके जीवन का सबसे बड़ा दिन होने वाला है।
अपने पूरे BHILAI में एक नई पहल है और ये लोगों, लोगों के घर तक पहुंचेगा अब धीरे धीरे। कब से शुरुआत होने वाला है ये?
कुछ सामान Raipur से लाए, कुछ नांदगांव से लाए, कुछ BHILAI से लिए, जो जहाँ जैसे मिला सबको एकत्रित किया और कल से इसकी पैकिंग शुरू हो चुकी है।
हाँ, होने वाला है पूरा शांति नगर भगवा में हो जाएगा। ayodhya में 22 जनवरी 2024 को श्री रामलला जी का प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है और ये धूमधाम उत्साह पूरे देश भर में बड़े उत्साह से मनाया जा रहा है। इसी चीज़ को देखते हुए chhattisgarh, जो प्रभु राम जी का ननिहाल है, वहाँ से भी कुछ खास होना चाहिए और ख़ास होता आ रहा है। मगर मैं इस वक्त शांति नगर, BHILAI के शांति नगर क्षेत्र में हूँ, जहाँ पर यहाँ के पार्षद अभिषेक मिश्रा ने एक शानदार पहल शुरू की है। आप जो इस कमरे में ये जो पीले रंग के झोले देख रहे हैं, जिसमें प्रभु राम जी का नाम लिखा हुआ है और जय श्री राम लिखा और लिखा हुआ है नीचे कि 22 जनवरी को आप सभी दीपावली अवश्य मनाएं। शांति नगर में ये जो किट है ये क्यों बनाए गए हैं और इतने सारे झोले एक साथ मेरे आसपास आप जो देख रहे हैं, और 22 जनवरी को दिवाली क्यों मनाया जाए, इस सब चीज़ों को लेकर हम बात करने के लिए अभिषेक मिश्रा जी के कार्यालय पहुंचे हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर लगातार उस किट को बनाया जा रहा है। झोले में कई प्रकार की चीज़ें रखी जा रही है, वो प्रभु राम जी का झंडा हो और दिया, घी, बाती, और साथ ही दिवाली में जो सबसे ज़्यादा जो दिखता है, जो जिससे रौनक होता है पूरा शहर, वो होते हैं पटाखे। तो यहाँ पर इस झोले में पटाखे भी रखे जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम शांति नगर के पार्षद अभिषेक मिश्रा जी से बात करते हैं। पहले आपका KPnews में स्वागत है।
जय श्री राम।
ये जो आपने पहल शुरू की है, इसको लेके क्या उद्देश्य था, थोड़ा बताइए।
जी, एक लंबे अरसों बाद, लगभग 500 वर्ष बाद ये खुशी का क्षण आया है कि ayodhya के उस पावन भूमि पे श्री रामलला का नवनिर्मित मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है।
जी। हम्म।
तो मैं सभी भारतवासियों से ये निवेदन करता हूँ कि इस दिन को ऐसा यादगार बनाएं, आ, दिवाली मनाएं। जिस प्रकार जब रामलला चौ-, 14 वर्ष के वनवा-, वनवास के पश्चात जब ayodhya लौटे थे तो पूरे ayodhya वासियों ने दिवाली के रूप में मनाया था, घरों को दीपक से सजाया था और पटाखे फोड़े थे, उसी प्रकार मैं पूरे भारत देशवासियों से एक आग्रह, एक निवेदन करता हूं कि आने वाले 22 जनवरी को दिवाली फिर से मनाई जाए।
शांति नगर में खास ये सारे जो आपने किट बनाए हैं जिसमें जय श्री राम, बाईस जनवरी को आप सभी दिवाली ज़रूर बनाइए, ये जो झूले बट रहे हैं ये पूरे शांति नगर में कितने घरों में बटेंगे?
2500 घर में टोटल 2500 झोले हमने तैयार किए हैं, क्योंकि शांति नगर में 2500 घर हैं, तो हमने 2500 झोले तैयार किए हैं और शांति नगर के प्रत्येक घर में हम ये बंटवा रहे हैं और सबसे एक निवेदन कर रहे हैं कि 22 तारीख को आप दिवाली ज़रूर मनाएं।
जी जी। हाँ। तो इसकी तैयारी आपने कब से शुरू करी थी? इतने सारे चीज़ें, इतनी सारे पटाखे आप देख रहे हैं, ये टॉप टाइगर जो हम अक्सर दिवाली में खरीदने जाते हैं, उसे भी इस झोले में रखा जा रहा है कि लोग बड़े धूमधाम से उत्सव मनाएं दिवाली जैसा।
लगभग एक महीने पहले से हमने इसकी तैयारी, क्योंकि इतनी मात्रा में चाहे वो फटाके हों, चाहे दीपक हो, चाहे घी के पैकेट हों, तो ये मिलना संभव नहीं था।
हम्म। हम्म।
तो लगभग एक महीने पहले से हमने हर चीज़ के ऑर्डर किए, कुछ सामान Raipur से लाए, कुछ नांदगांव से लाए, कुछ BHILAI से लिए, जो जहाँ जैसे मिला सबको एकत्रित किया और कल से इसकी पैकिंग शुरू हो चुकी है।
हाँ। अच्छा, तो ये जो है अपने पूरे BHILAI में एक नई पहल है और ये लोगों लोगों के घर तक पहुंचेगा अब धीरे धीरे। कब से शुरुआत होने वाला है ये बटना?
ये कल से शुरू हो जाएगा। आज लगभग छः सात बजे शाम तक हमारी पैकिंग कंप्लीट हो जाएगी।
हाँ।
अभी तक हमने 1500 झोले पैक कर चुके हैं, एक हज़ार झोले लगभग बचे हैं जो आज शाम पाँच छः बजे तक, सात बजे तक कंप्लीट हो जाएंगे और कल सुबह से इसका वितरण डोर टू डोर चालू हो जाएगा।
हाँ। हम्म। जी जी। जी जी। और साथ में जितने भी यहाँ पर कुछ महिलाएं हैं, कुछ भाई बंधु लोग बैठे हैं, ये सभी लोग आपका सहायता कर रहे हैं। क्या मतलब इनके इनके बीच में भी क्या विचार चल रहा है?
ये मेरी सहायता नहीं कर रहे हैं, ये सब अपने धर्म और श्री राम प्रभु की भक्ति में लीन है और ये सब ये चाहते हैं कि 22 जनवरी जिस प्रकार इतना बड़ा दिन है तो हर घर दिवाली मनाए, इसलिए ये सब उसी में लगे हुए हैं।
हम्म। हम्म। तो झोले में क्या कुछ है वो थोड़ा उस पर अपन देखते हैं। सबसे पहले तो श्री राम जी का झंडा थोड़ा दिखाएंगे। ये जो झंडा देख रहे हैं जिसमें हनुमान जी बने हैं और जय श्री राम लिखा हुआ है, ये झंडा उस झोले में रखा जा रहा है। और क्या कुछ है आइए देखते हैं। ये कौन से पटाखे रखे जा रहे हैं भाई?
भैया, हमने जो एक निर्णय लिया कि पार्षद श्री अभिषेक मिश्रा जी की एक सोच थी, हम बहुत समय से ये विचार कर रहे थे कि 22 जनवरी को कैसे बड़ा बनाया जाए। तो मंगलवार और शनिवार मैं भैया के साथ एक बहुत अच्छी पहल मैंने शुरू की कि भैया सेक्टर नाइन वाले बाबा के दर्शन करने ज़रूर जाते हैं, तो मैंने उनके साथ जाना शुरू किया। तो वहाँ मैं, भैया और भैया के कुछ साथी सब मिलके बात करते थे कि हमें कुछ बड़ा करना है। तो हमने ये डिसाइड किया कि क्यों ना एक थैला बंटवाया जाए जिसमें दिवाली में उपयोग में आने वाले सारे वस्तुएं उपस्थित हो और इसमें जो फटाके हैं इसमें हमने हर वर्ग को टारगेट किया है। ये पॉप पॉप बच्चों के लिए, ये लड़ है, ये भी बच्चों की लड़ है, इससे बच्चों को कोई खतरा नहीं है। और जो मेरे वर्ग के लोग हैं, थोड़े युवा वर्ग के हैं, उनके लिए ये टॉप टाइगर, महिलाओं के लिए फुलझड़ी, दीपावली का दिया, बाती, घी, सामान और वो झंडा जो पुरुष या फिर घर के जो मुखिया हैं वो अपने गाड़ी में लगा के जब बाहर निकलेंगे तो एक अच्छा संदेश फैलेगा कि 22 जनवरी को हर हिंदू, हर सनातनी ने अपने घर में दीपावली मनाई है और ये दिन हम सबके जीवन का सबसे बड़ा दिन होने वाला है।
तो भैया BHILAI में ये तैयारी कैसी चल रही है मालूम नहीं, लेकिन शांति नगर के इस कार्यालय में बड़े उत्साह से इसकी तैयारी चल रही है और जब ये लोगों तक पहुंचेगा तो लोग भी जब इसका उत्साह उत्साह बनाएंगे इतने शानदार तरीके से, तो मुझे लगता है कि पार्षद जी का जो उद्देश्य था वो पूरा हो जाएगा, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो सबसे पहले अब हम महिलाओं से बात करते हैं कि ये छोटे से थैले में पीले रंग के चावल को भर रहे हैं, इसे वैसे अक्षत कहा जाता है। इसके बारे में थोड़ा बताइए।
यह यह गीतांजलि साहू।
आपका नाम? जी।
यह क्षेत्र श्री राम मंदिर से ही आया है, इसीलिए शांति नगर में ये सब बंटवा रहे हैं।
अच्छा। हाँ।
सब घर घर जाके हमारा जो पार्षद जी है सब ये तैयारी कर रहे हैं।
जी जी जी।
कल से ये तैयारी शुरू हो जाएगा बांटने का।
अच्छा, ये श्री राम मंदिर मतलब ayodhya।
ayodhya से आया है,
अच्छा, ये ayodhya से आया है और ये लोगों के घर तक जाएगा, ये बहुत शानदार बात है।
जाएगा। हाँ, बहुत अच्छा है, इसलिए सबको बोल रहे हैं कि सब दीपावली मनाए घर में, अच्छे से फटाखा फोड़िए, दिवाली मनाइए, राम भगवान का पूजा भी करिए।
हाँ। जी जी। हम्म। तो पूरा माहौल दिवाली वाला रहने वाला 22 तारीख को शांति नगर पूरा दीपों से एकदम सज जाएगा।
हाँ, बाईस तारीख। हाँ, पूरा दीपों से सज जाएगा।
हम्म।
हमारे पार्षद जी सब तैयारी एक सब कर रहे हैं।
अच्छा, पार्षद जी का ये उद्देश्य जो था वो आपको कैसा लगा?
बहुत अच्छा लगा। हम तो दो दिन से ये हो रही, कब बुलाएंगे कब आएंगे, हम भी सब तैयारी करेंगे।
हाँ। अच्छा अच्छा, जब ये बटना शुरू होगा तब भी, भी आप लोग रहोगे कि कोई और बांटेगा?
नहीं नहीं, हम लोग रहेंगे, हम लोग ही बांटेंगे।
अच्छा, तो ये बड़ा सौभाग्य वाली बात है।
हाँ, हम लोग ही। बहुत सौभाग्य है हमारे पार्षद जी द्वारा ये कार्यक्रम का।
चलिए ठीक है। तो ये जो कार्य है ये शायद ही कभी हुआ होगा, लेकिन शांति नगर इतिहास रचेगा। शांति नगर वैसे भी काफ़ी पॉपुलर एरिया रहा है और यहाँ पर रखे हुए हैं घी के पैकेट्स और ये बत्तियाँ और दिए सब रखे हुए हैं। भाई जो हमारे पैक कर रहे हैं, थोड़ा बताइए भाई, कब से चल रहा है पैकिंग?
ये पैकिंग आज मॉर्निंग से स्टार्ट हुआ है, तो सुबह से यहाँ पे पैकिंग चालू किया गया है ताकि हर घर में जो कि सनातन लोग हैं वो अपने घर में रामलला का स्वागत कर सकें।
हाँ। अच्छा, क्या नाम बताया आपने?
मेरा नाम आदर्श शर्मा है।
अच्छा, तो आप भी जाएंगे ना बांटने के लिए कि बस पैकिंग करके चल देंगे?
बिल्कुल जाएंगे।
हाँ, तो आप टॉप टाइगर फोड़ने वाले हैं कि क्या फोड़ेंगे, छुरछुरी जलाएंगे?
हम टॉप टाइगर भी फोड़ेंगे और सुरसुरी भी जलाएंगे।
बढ़िया। कहाँ रहना होता है? यहीं रहना होता है आपका भी?
हाँ, हम शांति नगर के निवासी हैं।
अच्छा चलो बढ़िया। तो हमारे एक भाई है जो बहुत दूर बैठे हैं हमसे, लेकिन वो लगातार काम <laughs> काम पे लगे हुए हैं, उन तक पहुंचना थोड़ा सा मुश्किल है। मैं बता दूं, आपका नाम एक बार बता दो।
अतुल अतुल सिन्हा।
अच्छा, अतुल सिन्हा जी लगातार छुरछुरी भरे जा रहे हैं। और आप थोड़ा बताइए कि ये जो उद्देश्य है कि दिवाली मनाया जाए शानदार तरीके से 22 तारीख को, ये आप आपका विचार रखते हैं इसमें?
देखिए सर, क्या है, अब बाईस तारीख को जो इतना भव्य अपन का जो राम मंदिर में जो राम जी जो स्थापित हो रहे हैं, उसमें उस दिन तो कुछ ना कुछ हर घर में लगा रहेगा, लेकिन हमारे वार्ड में स्पेशली शांति नगर में हम लोगों ने सोचा कि हर घर तक इसको कैसे उत्सव में मनाया जाए, हर घर तक कैसे पहुंचा जाए। तो उसमें अपन लोगों ने पूरे मतलब पार्षद जी के साथ मिलके इस चीज़ को हम लोगों ने वो किया, प्लानिंग की। और आज आप देख रहे हैं कि जो हमारा जो प्लानिंग था हर घर तक पहुंचने का, वो एक तरह से सक्सेस होता हुआ दिख रहा है।
तो इस इसके तहत जो है हर घर जय श्री राम होने वाला है। तो ये जो है लगभग जैसे पार्षद जी ने बताया कि लगभग 2500 घर, लगभग शांति नगर के 2500 घरों में ये बंटने वाला है, पूरा शांति नगर भगवा में हो जाएगा। और ये जब बटेगा तो हम उसकी भी खबर आप तक लेकर आएंगे, उसके भी अपडेट्स आप तक लेकर आएंगे। ये जो शानदार जो इनका विचार है ये आप तक पहुंचा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा, और आप भी बाईस तारीख को दिवाली बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं ये भी बताइएगा, और KPNews को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा।
जय जय श्री राम। जय श्री राम।
धन्यवाद।